लोकसभा चुनाव में दूसरे चरण में ताजनगरी में शांतिपूर्ण ढंग से शहर के विभिन्न बूथों पर मतदाताओं ने मतदान किया। साकेत कॉलोनी के साकेत विद्यापीठ इंटर कॉलेज में पुलिस सुरक्षा के बीच मतदाताओं ने अपने बहुमूल्य मत का प्रयोग किया। साकेत कॉलोनी निवासी सुनील गर्ग ने बताया कि इस बार लोकसभा चुनाव में साकेत विद्यापीठ इंटर कॉलेज में चौकस व्यवस्था प्रशासन की तरफ़ से की गई है।
सर काफ़ी अच्छी व्यवस्था है। शांतिप्रिय तरीके से मतदान हो रहा है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जिस जो हमारा पोलिंग कमरा था उसमें कोई लाइन भी नहीं लगी है।
व्यवस्था प्रशासन की तरफ से बहुत बढ़िया है और आज इस महापर्व पर बहुत ही उत्साह के साथ लोग आज अपना वोटिंग कर रहे हैं और मैं सुबह सात बजे से यहाँ पे खड़ा हूँ। देखो, काफ़ी संख्या में लोग यहाँ पर वोटर डालने आ रहे हैं, वोट डालने आ रहे हैं और इस पर्व में एक महायज्ञ महायज्ञ में सबकी आहुति होना निश्चित तौर पर और बढ़िया सरकार, मजबूत सरकार चाहिए इस देश को, जो कि देश हित में सोचती है और देश हित में रहनी चाहिए।
मतदान दिवस पर सुबह से ही साकेत इंटर कॉलेज बूथ पर मतदाता अपने मत का प्रयोग करने के लिए पहुँचने लगे थे। इस बार इस बूथ पर युवा मतदाताओं की संख्या काफ़ी अच्छी रही।
हाँ, मतदान देने में कोई परेशानी नहीं हुई है। शांतिपूर्व शांति प्रिय हमने मतदान दिया और अच्छी व्यवस्था की गई है आज इस बार साकेत कॉलोनी में भी।
मैं समझता हूँ कि पिछले सालों के मुकाबले व्यवस्था बहुत ही बढ़िया और सुंदर है और सारी व्यवस्था होने पे बढ़िया है, हर तरह से बढ़िया सुविधा है यहाँ। सुरक्षा व्यवस्था बहुत बढ़िया है। इस बार जितने सुरक्षाकर्मी हैं सब इस बार यंगस्टर हैं।
वहीं लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के मतदान में ओल्ड ईदगाह कॉलोनी स्थित प्राथमिक विद्यालय राजेंद्र नगर बूथ पर भी शांतिपूर्ण ढंग से मतदान की प्रक्रिया पूर्ण हुई। इस दौरान मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग किया। मतदान केंद्र पर बीजेपी पोलिंग एजेंट के रूप में तैनात सुशील नोतवानी ने बताया कि इस बार लोकसभा चुनाव में प्रशासन की तरफ़ से चाक चौबंद व्यवस्था है।
बहुत ही सुंदर व्यवस्था है। भारत का ये पर्व है और जिस तरीके से इस पर्व को भारत की जनता मना रही है, देख के बड़ा बड़ी प्रसन्नता होती है कि इस देश में हमने जन्म लिया। जय भारत। नहीं नहीं, बहुत बहुत अच्छी व्यवस्था है, बहुत कंफर्टेबली हर कोई गाइड कर रहा है, बता रहा है, बहुत अच्छा रहा है।
बहुत अच्छी व्यवस्था रही। मतलब लोग रोक रोक के पूछ रहे हैं आपसे कि सब कुछ ठीक चल रहा है, सब व्यवस्था ठीक चल रही है, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है। बहुत अच्छा लग रहा है।
राजेंद्र नगर प्राथमिक विद्यालय पोलिंग बूथ पर पुलिस सुरक्षा के खासा इंतज़ाम रहे। लोकतंत्र के इस पर्व को लेकर मतदाताओं में खासा उत्साह नज़र आया।
राष्ट्रीय पर्व को मनाने के लिए लोगों में बहुत अच्छी जिज्ञासा है। पिछले सालों और पिछले चुनावों के हिसाब से आज मैं देख रहा हूँ तो यहाँ क्षेत्रीय जनता बहुत अच्छी रुचि ले रही है और कभी यहाँ कभी लाइनें नहीं लगती थी वोट डालने के लिए, इस बार लाइनें भी लगी हैं तो अच्छा प्रतीत होता है। शत प्रतिशत मत होगा। इसमें संगठन, सामाजिक संगठनों की भी बहुत अच्छी मेहनत रही है, सरकार की तरफ से भी अच्छी मेहनत रही है, मीडिया बंधुओं ने भी बहुत इस बार मेहनत की है मतदाताओं को जागरूक करने के लिए।
सब बढ़िया व्यवस्थाएँ हैं, आराम से वोटिंग का कार्यक्रम चल रहा है कहीं कोई परेशानी नहीं है।
निश्चित रूप से प्रशासन और चुनाव आयोग बधाई के पात्र है, जिन्होंने इतनी अच्छी और सुंदर व्यवस्था सारे पोलिंगों पर करी है। सुचारू रूप से और शांति रूप से मतदान चल रहा है। और मेरा पूरे शहरवासियों से अनुरोध है कि इस महापर्व पर अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें, वोट डालने जरूर जाएं, क्योंकि सरकार निर्माण में आपकी सहभागिता होना बहुत जरूरी है।
Sea News के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।